दिल्लीरे लागु ही पारे कर्फियू कान दिल्लीरे बर्तमान को करोना संक्रमनाव दिनों को दिनों ब्रुधि घट्टु छी जहा कुनेई करोना मुकाबला पाई बर्तमान उचस्तरिय समिख्या बईठक कर चलेची तबे कौन रोईची पुरा घट्ना ऐबंग कोन आसुच विशे सुचना एसम पर करें जारी बापाई आम सुधा सिधास रुको जुड़ी हुच्छें दी दिलीरू गगन विश्वाल जुड़ी हुच्छें दी गगन अधिक अपडेट किछे आसु छी कि देखों तिनमाई किसव पुर्बुरू जे भड़ी भाबेम कोई छुली जे बरतान बरतान परजनता बरध्या बईठक जारी दोई ची एबंग विभिन्न कथा कुने की बरतान सरकार आलुच्छें ना कर चोंदी काहिकिना जदी कर्फियू जारी कराओ ची तिननोटी बडर दिल्ली को प्रति दिन उत्तरपदेस कोंतु उत्तराखन कोंतु हर्याना कोंतु इतिननोटी जाको राजियू दिल्ली उपरे सम्पुन रोपपे डिपेंडेंट 1000 लोकर रोई चुन्दी स्रमीक रोई चुन्दी डेली वार्कर रोई चुन्दी ओफिसल स्टाप रोई चुन्दी उभय केंदर सरकार राजय सरकार ये बंग अन्य गुडिये प्राइबेट कमपानी गुडि करे शुचन हैंदकार रोई चुन्दी ऐदात रोई चुन्दी ओफिसल स्टाप रोई चुन्दी और रोई चारचा हूँची घजरिवाल बंग ता परे जु वीकेंड कर्फियो को था कोई चोंदी पूर्वा बैठा करे दुई दिन पूर्वुर जु वीकेंड कर्फियो लागो करा इथला ताहा बलबत रही बगी नहाई जदी कर्फियो जारी करा आउची केउंकेउं सेबा गोडी को मंजूर दिया जिवो बजार गोडी को खोली वेकेंड हाई काइंग ना देखिवे जो पूर्वा जितले प्रथम लहर आशी थेला भारत परशारे सेतले मुख्यो मंद्री केजूर आलगोटे आलीगेशन मों द्यानी थेले केंडर रूपरे जे लोगडाउन केंडर सरकार जारी कले वर्तवान सरकारी एंप्लोई माननों को दरमा दवा पाई मोपा करे सरकार चालिया पाई में अर्थर आवस्चे के तरह उची तो सब सिच्च्वेशन को देखी की ही वर्ता निस्पति निया जिवा जदी कर्फू जारी कराऊची हुए तो मासा करूची जो कंपनी गुडी करोई ची दिल्ली एंसियार है तो फिप्टी परशन की थार्टी पर सब्सक्रान बता निस्पतिस एंसियार है तो फिप्टी परफ्टान प्रधानमंत्री पर रनली एंसियार है तो में अर्थर आवस्ची दो को देखी करें। अन्ये गुड़िये कठा कुने की बरतान विचार विमोर्ष जारीर होईची अन्ये पटे प्रदान मंत्रीं करजियरें मध्या को गुरुतपुर्ण बईठक कहुची प्रदान मंत्रीं मध्या जानिया पाइँ चाहू चुन्ती जे बरतावन सिचुएशन कान रोईची तोक आमापाखरोईची देखिवे प्रत्थम जेते वड़े करोना आस्तेला भारत वर्षोगुमु कहरोख्यों चाहिए चिनमही सत्वडे माक्ष मध्या आमापाखर न थिला किन्तो एभली एका नारादी जाई थेला एपली एका सब्दा यूज करा आइथला आत्पो निर्भर भारत जा फलरे घरे घरे माक्ष त्यारी हला बाहर देश्चोगुमु मध्या आमे माक्ष सप्लाई करी पाले श्वी बली भाबरे जदी बगतान अक्षिजन सटेज अची अन्नेक राजियो बरतान अभीजो गानुच अंती कोड़ी बेड मिलूनी तो निश्ची धाबे जो प्राइबेट हस्पिटाल गुडी करोई ची ताको मध्या सिफ्ट करा जाई पारे जो अक्षिजन कथा सटेज कथा आशुची अन्डियान अईल कोंत। उन्जिसी कोंत। अन्नेक गुडिये जो आमारा कम्पनी गुडी करोई चोंदी तल्यो कम्पानी गुडी को ताको मध्यो प्राइबेटिव एसिसरे तियारी करिया पाई मध्यों क्वा जाई ची केंद अबंग राजियर मुख्य मंतरी प्रधान मंतरी गशाई तरन सबू सिच्वेशन को देखी की ही वर्तवान निस्पदरियांची किन्तो दिल्ली कोट ना कोटी वर्तवान कंटूल बाहर कुचा लिये ची काहिना प्रति दिन 25,000 केस आसी बा गुटे दिल्ली पाई छोट्ट पर इस्थितियों को इमानदारी के साथ आपके सामने रखता रहा हूँ आपसे चर्चा करता रहा हूँ एक चीज हम लोगों ने हमेशा गांट बांध के रख्ये आपको कभी गलत अठ्ध्य नहीं दिये आपसे कभी जूट नहीं बोला जो था आपके सामने रख दिया अगर स्थिति अच्छी थी तो भी आपको बताया, स्थितिक हराब थी तो भी आपको हम नहीं मानदारी से बताया, क्योंकि हम पहले दिन से समझ गए थे कि ये इतनी बड़ी आपदा है, कि आपके साथ के बिना, जनता के साथ के बिना, अकेले इस आपदा से सरकार सामना नहीं कर सकते हैं, जनता का सह और जन्तकी सहभागीता उस पूरे संघर्ष में बेहत जरूरी है और जब तक जन्तक को सच नहीं बताया जाएगा सारे तथ्थे जन्तके सामने नहीं रखे जाएगे तब तक जन्तक की भागीदारी सुनिश्चित करना असंभफ था इसी दे हमने हर चीज आपके सामने रखी हमने टेस्ट नहीं कम होने दिये आज दिल्ली के अंदर सबसे ज़्यादा टेस्ट हो रहे हैं मैं तो यह कहूँगा कि अगर प्रती दस लाख की पॉपुलेशन पे देखा जाए तो शायद पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा टेस्ट दिल्ली में हो रहा है मैंने देखा कि कई जगों पे उन्होंने टेस्ट कम कर दिये टेस्ट कम कर दिये तो केस कमाने लग गए इस तरह से तत्थियों के साथ कई जगे हेर फेर करने की कोशिश की गई हमने ऐसा नहीं किया हमने टेस्ट कम नहीं किये उल्टे कम करने के वज़े हमने दिल्ली में टेस्ट कई गुने बढ़ा दिये आज लगबग एक लाख टेस्ट दिल्ली में डेली हो रहे है हमने मौत के आंकड़े आपसे नहीं छुपाए जितनी मौतें होती थी, हमने सब आपके सामने रखी, इमानदारी से रखी, अगर ज्यादा हो रही थी तो ज्यादा बताई, कम हो रही थी तो कम बताई, कितने बेड्स हैं, कितने आईस्यू बेड्स हैं, क्या परिस्थितियां हैं, हर चीज आपके सामने इमानदारी के साथ और इसी वज़े से जब भी हमने कड़े निर्ने लिये हमें आपका पूरा सहयोग मिला दिली की जंता का पूरा सहयोग मिला मैं हमेशा कहता हूँ कि हमारी दिली एक परिवार है दिली के दो करोड लोग एक परिवार है और जब परिवार में कोई आपदा आती है तो सारे परिवार के लोग मिलके उसका सामना करते है अब भी हम सभी मिलके इसका सामना करेंगे पहले भी जीत हुई थी अब भी जीत होगी आज दिल्ली में क्या परिस्थिती है पिछले 24 गंटे में दिल्ली में लगबग 25,000 के साय थे तो पिछले 3-4 दिन से रोज हम देख रहे हैं लगबग 25,000 के करीब केस आरहे हैं पॉजिटिविटी बहुत ज़ादा बढ़ गई है, संक्रमंदर बहुत ज़ादा बढ़ गई है, दिल्ली के अंदर अस्पतालों में उपलब्ध बेड्स की भारी कमी हो रही है, डेली 25-25 अगर पेशेंट्स आएंगे तो कोई भी विवस्था चर्मरा सकती है, दिल्ली के अं पे देख रहा था, 100 से भी कम ICU बेड्स दिल्ली में बचे हैं, ऑक्सीजन की भारी कमी हो रही है, कल हमने Central Government को भी लिखाया, उनसे बाचीच चल रही है, परसो रात को एक हादसा होते होते बचा, एक प्राइवेट हॉस्पेटल ने हमें बताया कि परसो रात को तीन बजे के करीब उनके अस्पिताल की ऑक्सीजन लगबख खतम हो गई, वो बोले जी हम तो बहुत बुरी तरह से डर गए, बहुत बड़ा हादसा हो सकता था, इधर उधर हाथ पर मारके किसी तरह से उन्होंने कहीं से ऑक्सीजन का इंतिजाम किया, दवाईयों की कमी हो रही है, रेम इस पे चर्चा करने के लिए मैंने आपको यह परिस्थिती बताई है, तो दिली के अंदर करोना की परिस्थिती काफी गंभीर है, अभी तक हमने दिली के अंदर हेल्थ सिस्टम को बड़े अच्छे तरीके से मैनेज किया, दिली में चौथी वेव आई है, पहली वेव पि करीब केस आये थे, दुनिया के कई शहर ऐसे हैं, बड़े बड़े देशों के विक्सित देशों के शहर, जहां छे हजार केस आये तो उनका पूरा हेल्थ सिस्टम चर्मरा आ गया, कोलाप्स कर गया, दिली में साड़े आठ हजार केस आये, पिछली बार तीसरी वेव में, तब भी हमारा सिस्टम कोलाप्स नहीं किया, उल्टे हमने और ज्यादा अपनी तयारियां शुरू कर दी, आज पच्चिस हजार केस आये हैं, अब दिली का हेल्थ सिस्टम अपनी सीमा तक पहुँच गया है, हमारा हेल्थ सिस्टम अब बहुत जादा तनाव में है, मैं ये किसी भी सिस्टम के अपनी सीमाई हैं, पिछले पांच साल में आपकी सरकार ने दिली में बहुत बड़े स्तर पे स्वास्त के क्षितर में काम किया है, खूब नए हॉस्पिटल खोले हैं, महला क्लिनिक, पॉली क्लिनिक बनाए हैं, बहुत बड़े स्तर के उपर स्वास्त क के उपर भी दिल्ली का सिस्टम चल रहा है लेकिन अब इसके बाद अगर तुरंत कुछ कठोर कदम नहीं उठाए गए तो यह सिस्टम कॉलाप्स कर सकता है और अगर हेल्ट सिस्टम कॉलाप्स कर गया तो मुझे डर है कहीं बहुत बड़ी तरासदी नहों जाए जैसे मैंने कि कल एक अस्पताल में ऑक्सिजन बिल्कुल खतम हो गए थी और बहुत बड़ी तरासदी होते होते बची मैंने वीडियो देखे हैं तस्वीरे देखी हैं आपने भी देखियोंगे सोशल मीडिया पर दुनिया के कई शहर ऐसे हैं जहां कोरिडोर में पेशेंस पड़े हु होई और इन सारे पहलूँ के उपर सारी परिस्थिती के उपर काफे विस्तार से बाचीत होई और उस बाचीत के बाद हमें ये लगा कि दिल्ली का हेल्थ सिस्टम बड़ी मात्रा में और अधिक पेशेंट्स अब लेने में असमर्थ है अगर हमने अभी लॉकडाउन नहीं लगाया तो कहीं ऐसा नहों की बड़ी त्रासदी हो जाए हम किसी भी हालत में दिल्ली को उस परिस्थिती में नहीं ले जाना चाहते जहां कॉरिडूर के अंदर पेशेंस पड़े हैं सडकों पे लोग दम तोड़ रहे हैं आज सभी परिस्थितियों का जाजा लेने के बा दिल्ली में लॉकडाउन लगाया जा रहा है इस दौरान जाहिर है कि जो जो एसेंशल सर्विसेज हैं वो जारी रहेंगी खाने पीने की मेडिकल विवस्थाओं की वो जारी रहेंगी ये शादियों का सीजन है लोगों के बड़े मुश्किल से रिष्टे बनते हैं हम उनक रिष्टे तोड़ना नहीं चाते तो लोगों की शादियां संपन हो लेकिन केवल पचास लोगों के गैदरिंग के साथ संपन हो उसके लिए लग से पास दिये जाएंगे इसके बारे में अभी थोड़ी देर में डीटेल्ड और जारी हो जाएगा कि चीजे जारी रहेंगी और कौन सी चीजों पर पाबंदी रहेगी मैंने और एलजी साहब के हम दोनों ने निरने तब लिया है जब हमारे पास कोई उपाए नहीं बचा था हमारे लिए निरने लेना असान नहीं था क्योंकि मैं समझ सकता हूँ कि लोगों के रोजगार खतम हो जाते हैं लोगों की गरीब तब के लिए तो यह बेहद मुश्किल होता है जो दिहाडी करके रोज कमाते हैं उनके लिए तो बेहद मुश्किल हो जाता है पिछली बार जब देश में लोगडाउन लगा था हमने देखा कि किस तरह बड़ी संख्या में प्रवासी मजदूर अपने गाउं जाने इतनी उर्जा खराब होती है दिलि में रहिए एक मुझे उमीद है कि यह छोटा लॉकडाउन और छोटा ही रहेगा मुझे पूरी उमीद है कि शायद बढ़ाने की जरूरत ना पढ़े आप दिलि में रहिए यकीन मानिये हम पूरी मानदारी के साथ सब मिलके लड़ेंगे तो जल्दी इस मुझसी बस से छुटकारा पाएंगे मैं आपको यकीन दिलाता हूँ सरकार आपका पूरा ख्याल रखेगी मैं हूना मुझ पे भुरूसा रखिये मेरी दिल्ली के सभी नागरिकों से अपील है कि ये निरने हमने बहुत मुश्किल से लिया है आप सब लोग जानते हैं कि मैं लॉकडाउन के सक्त खिलाफ रहा हूँ हमेशा से मैंने लॉकडाउन का विरूद किया है मेरा ये मानना है कि लॉकडाउन से करोना खतम नहीं होता लॉकडाउन से करोना की स्पीड कम हो जाती है मेरा हमेशा यह मनना है कि अगर किसी भी शहर या राज्य की स्वास्थ विवस्था अपनी सीमा तक पहुँच जाए तो लॉकडाउन लगाना जरूरी हो जाता है ताकि पेशेंट्स का नंबर कम हो जाए ताकि हेल्थ सिस्टम को और दुरुस्त किया जा सके यह जो छे दिन का लॉकडाउन हम लगा रहे हैं यह जो छे दिन हम ले रहे हैं आप से इन छे दिनों के अंदर हम बहुत बड़े स्थर के उपर और दिल्ली में बैड्स की विवस्था करेंगे केंदर से हम मदद मांग रहे हैं. उन से लगतार समपर्क में हैं. केंदर सर Mario के मदद भी कर रही है. उसके लिए हम केंदर सरकार के शुक्र गुजारें. उन से ऐक्सीजन की विवस्था करेंगे. दवाईयों की विवस्था करेंगे. इस lockdown के समय को हम इन सब चीजों के लिए इस्तिमाल करेंगे मेरी अप सब लोगों से गुजारिश है कि lockdown का पूरी तरह से पालन करें घर से बाहर इस दौरान ना निकलें पहले भी हमने कई कठिन निरने लिए और आपने मेरा पूरा साथ दिया मुझे पूरी उम्मीर है आज भी आप मेरा साथ देंगे हम मिलके इसका मुकाबला करेंगे और जरूर जीतेंगे नमश्कार स्थिति गंवीर हम कुरोना को नहीं जाँ पहलें से बाधियों वीचंते लोगडाउन जारी करिवा पाई तबे आजी राती दासा ट्रू दिलि रे चा दिन पाई लोगडाउन जारी जारी हुँ छी एथी पाई मध्यों से दिल्ली बासीन को अपेल करी छी जे दिल्ली बासी ए छो दिन भीतरे क्वाडे नजबा पाइन तेमे गगान आवकोड अधिको सुचना आसुची देखों निशी तावे जे भडी चिनमाई कथा रखेले केजरिवाल जे कथा पुर्बुर मोदेमों को अधिली अन्य गुड़िये कथा को विचार को निया जाई छी काईगना सिधा सड़क से गुड़े भवयंकर तत्य देले जे सोयरू बर्तवान बहुत कम आईशू बेड रही ची शे कथा को साम ना कश्ति लेकिन्त पूर्बव वइठकर ये कथा पूर्बव प्रेस्मेटर ये कथा कैजरिवाल मानी नथे ले किन्त आजी मानी चीनत इह सबु ठु बड़ा कथा सिधा सलब से सबु कथा जुर ने गुड़िये कथा रकिच्छन दी शिधा सलाग पुर्भूरू जो कथा गणमाध्यम बारे बारंबार चाहुतला निूजपेपर या सुथला टीबी मीडिया रे प्रचाहुतला दे दिल्लीर सिच्वेशन बिगडी जाईची बरतान सफिसेंट बैड नाही गुटिये बैड रे अभश्य कपले दूरू तिनी जन अब जो र दिल्ली रे लोगडाउन जारी हुची एबंग यहां हुची एको छोटो लोगडाउन एबंग छो दिनों पाई दिल्ली रे लोगडाउन जारी हुची जापड़ रे मुख्यमंत्री केज़रू आलमध्यों दिली बासिंको अपेल करी छोंती जे तंको संपुर्ण भाबरे सहजो करे आपें बहुत धन्यवाद गोगान आपनों आमसे तो जोड़ी हुथ ले बंग संपन्न सुचरा दो थे ले